हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? मैं एकदम अच्छा हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के ना काफ़ी सारे डाउट्स आ रहे हैं रिगार्डिंग मॉक टेस्ट स्कोर्स। आप लोग कह रहे हो कि सर मेरे 150 आ रहे हैं, कोई कह रहा है मेरे 170 आ रहे हैं, तो मैं 200 कैसे पहुँचूँ, और 200 आ रहे हैं तो आप लोग चाहते हो कि आप 210 पहुँचो, 220 पहुँचो। अरे मैं तो आपको ये कहूँगा कि आप इतनी टेंशन क्यों ले रहे हो मॉक टेस्ट स्कोर की। मैंने आपको बोला था कि मॉक टेस्ट में आपको धीरे धीरे इम्प्रूव करना है। मॉक टेस्ट का मतलब है कि आप जैसे जैसे आप मॉक टेस्ट लगाओगे आपको कुछ अपना स्कोर इम्प्रूव करना है, फाइव से टेन से। तो आपको देखना है कि क्या जो मैंने लास्ट वीक मॉक टेस्ट दिया था, आज क्या मेरा स्कोर थोड़ा सा बढ़ा है क्या। अगर दो नंबर भी बढ़ा है तो दैट इज़ गुड इनफ. ऐसा नहीं है कि आपको जो टू हंड्रेड हिट करना है, क्योंकि हमें थोड़ी ना पता है कि कट ऑफ क्या होगी Upsc की इस बार। वो तो मैंने आपको एस्टिमेट दिया था कि मेरे टाइम में टू हंड्रेड के अराउंड थी भाई कट ऑफ, जो है वन एट्टी वन नाइन्टी कुछ थी, और सेफ स्कोर टू हंड्रेड टू हंड्रेड टेन था मेरे टाइम में। बट इस टाइम का तो हमें कुछ पता नहीं है ना ढंग से कि क्या डिफ़िकल्टी लेवल रहने वाला है Upsc का, तो हम कुछ कह नहीं सकते कि क्या कट ऑफ जाएगी इस बार। तो इस वजह से आप लोग डीमोरलाइज और डीमोटिवेट मत हो कि अगर आपका मॉक टेस्ट में स्कोर कम आ रहा है, अगर आपका 140, 150 आ रहा है, तो ऐसा नहीं है कि आपका नहीं हो सकता। ऐसा मत सोचो कि नहीं हो सकता। और अगर जिसका 220 आ रहा है ना, वो भी ऐसा ना सोचे कि उसका तो डेफिनेटली होगा। मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जिनके मॉक टेस्ट में 220, 230 आ रहे थे, बट जब वो Upsc का एग्ज़ाम देते हैं तो उनके नंबर बिल्कुल नहीं बनते, उनका होता ही नहीं है, प्रीलिम्स में नहीं होता, ए ओ यू एग्ज़ाम में उनका नहीं हुआ, जबकि उनके मॉक टेस्ट में तो 220, 230 बन रहे थे। लेकिन मैं ऐसे भी लोगों को जानता हूँ जिनके मॉक टेस्ट में 150, 160 बन रहे थे, बट उनका Upsc एग्ज़ाम वाले दिन उनका दिमाग अच्छा चल रहा था एंड उनको लकीली क्वेश्चंस आते थे करने, तो उनका हो गया था, जबकि उनका मॉक टेस्ट में 150, 160 ही चल रहा था स्कोर, बट Upsc एग्ज़ाम वाले दिन उनका हो गया। तो इसका मतलब ये है कि आप मॉक टेस्ट के स्कोर पे एकदम डिपेंड नहीं कर सकते। आप लोग ये नहीं सोच सकते कि मेरे कम आ रहे हैं मॉक टेस्ट में और डीमोटिवेट हो जाओ कि अब तो मेरा हो ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है। आपके 130, 140, 150 जितने भी आ रहे हैं, आपका पूरा पूरा चांस है Upsc वाले दिन, Upsc एग्ज़ाम वाले दिन आप क्रैक कर सकते हो Upsc. और अगर आपके 230 आ रहे हैं ना मॉक टेस्ट में, तो ऐसा मत समझ लेना कि भाई मेरा तो हो ही गया, ऐसा मत समझना। Upsc एग्ज़ाम वाले दिन आपका दिमाग कैसा काम कर रहा है, कंडीशंस कैसी हैं, आप पॉजिटिव आउटलुक से जा रहे हो, नेगेटिव हो, साइकोलॉजिकल वेलबींग आपका कैसा है, क्या आपको रात को नींद आई थी उससे पिछले वाले दिन, बहुत सारे फैक्टर होते हैं जब Upsc एग्ज़ाम आप लोग देते हैं उस दिन सेकेंड जुलाई को जब आप दोगे। तो आप ऐसा मत सोचना कि मेरे तो मॉक टेस्ट में 200 बन रहे हैं, सर ने कहा था 200 बनने चाहिए तो अब तो मेरा हो ही जाएगा, ऐसा भी नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि मेरे मॉक टेस्ट में खाली 140, 150 बन रहे हैं अब तो मेरा हो ही नहीं सकता, ऐसा भी नहीं है। तो आप ये चीज़ अपने दिमाग से निकाल दो कि मॉक टेस्ट में मेरे कम आ रहे हैं, ज़्यादा आ रहे हैं, ये चीज़ें दिमाग से निकाल दो। बस ये देखना है कि क्या मैं इंप्रूव कर रहा हूँ, क्या मैं इंप्रूव कर रही हूँ, जो मैं मॉक टेस्ट दे रही हूँ, जो मैं मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, क्या मैं इंप्रूव कर रहा हूँ हर दिन, हर वीक। बस आपको ये देखना है मॉक टेस्ट से। आपको कट ऑफ और सेफ स्कोर क्या होगा, ये सब फालतू बातें हैं, इनमें नहीं जाना है अब।
ये शुरू में आपने देख लिया, थोड़ा टारगेट लगा लिया कि ठीक है 200 टारगेट करते हैं, बट अब नहीं जाना है इन सब चीज़ों में, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब बस खाली आपके पास 10-12 दिन है, अब एकदम फोकस के साथ पढ़ना है और MOCK TEST लगाने हैं, रिवाइज़ करने हैं, और जो भी मेरे वीक पॉइंट्स हैं उन पे फोकस करना है और अपना स्कोर इम्प्रूव करना है। ऐसा नहीं है कि मुझे स्कोर को 200 तक लेके जाना है, ऐसा नहीं है। आपको बस MOCK TEST में डिसेंट स्कोर लाना है और जब आप UPSC एग्ज़ाम वाले दिन आप जाओगे तो आपको अपना दिमाग एकदम खुला रखना है, पॉजिटिव आउटलुक के साथ जाना है और वही दिन डिसाइड करेगा कि आपका कितना स्कोर आएगा, आपके 200 आएंगे या जो भी आएंगे, आप कट ऑफ क्लियर कर पाओगे नहीं कर पाओगे, कट ऑफ भी तभी डिसाइड होगी। अभी हम कुछ नहीं कह सकते, बस अभी आप अपनी फोकस के साथ पढ़ाई कर सकते हो और अपना MOCK TEST में जो स्कोर आ रहा है आप उसको थोड़ा थोड़ा इंप्रूव कर सकते हो, बस आप इतना काम कर सकते हो अभी। तो फालतू की टेंशन मत लो कि MOCK TEST में मेरे कम आ रहे हैं ज़्यादा आ रहे हैं, मत सोचो, बस खाली इंप्रूव करते जाओ। और कुछ कुछ आपके बेसिक से डाउट आ रहे थे कैलकुलेटर रिगार्डिंग, तो अब UPSC ने क्लियर कर दिया है कि हमें कैलकुलेटर की कोई ज़रूरत नहीं है, कैलकुलेटर आपको लेके नहीं जाना है। वही सिंपल वाले एप्टीट्यूड वाले मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे, क्वांट के बेसिक क्वेश्चन आएंगे, जैसे सी सेट में आए थे कुछ कुछ वैसे क्वेश्चन आ सकते हैं APFC के एग्जाम में, AO/EO exam में और बेसिक लेवल के मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे, एलिमेंट्री मैथ्स के क्वेश्चन आएंगे। आपको कैलकुलेटर की कोई भी ज़रूरत नहीं है, ओके। फिर आपके क्वेश्चन आ रहे थे कि सर मैंने तो दोनों AO/EO और APFC का भरा हुआ है मेरे फॉर्म में, तो क्या मैं किसी एक एग्ज़ाम में बैठ सकता हूँ क्या? हाँ बिल्कुल, अगर आपकी तैयारी AO/EO exam की ज़्यादा अच्छी है और आप उस पर ही फोकस करना चाहते हैं तो खाली आप मॉर्निंग स्लॉट में बैठिए, खाली मॉर्निंग स्लॉट में आप एग्ज़ाम दीजिए और APFC का एग्ज़ाम मत दीजिए। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरी तो APFC की तैयारी ज़्यादा अच्छी है, मैं जो है सुबह का टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता, मैं तो APFC अच्छे से देना चाहता हूँ, तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि आप सुबह अपीयर ही मत हो, सुबह आप एबसेंट हो जाओ और सेकंड शिफ्ट जो होगा दोपहर को 2 से 4 बजे, आप वो वाला एग्ज़ाम डायरेक्टली एकदम फ्रेश पहुंचो सेंटर पे और 2 से 4 वाला एग्ज़ाम दो APFC का। कई लोग एक्चुअली में यही कर रहे हैं क्योंकि कई लोग इंटरेस्टेड नहीं हैं AO/EO में, फॉर सम रीज़न उनके पास ऑलरेडी जॉब है, ऑलरेडी वो सरकार में काम कर रहे हैं या प्राइवेट जॉब कर रहे हैं। तो ऐसे मेरे कई फ्रेंड्स हैं एक्चुअली जो AO/EO का एग्ज़ाम स्किप कर रहे हैं और वो खाली 2 बजे वाला एग्ज़ाम देने जाएंगे। एक्चुअली पता है ये काफ़ी अच्छी स्ट्रैटेजी भी हो सकती है उनकी, क्योंकि वो काफ़ी फ्रेश पहुंचेंगे। तो आपकी भी ऐसी कोई स्ट्रैटेजी हो सकती है। आप सब लोगों को फॉलो मत करो भेड़ चाल में कि सभी लोग AO/EO का एग्ज़ाम दे रहे हैं और सेकेंड हाफ में सभी लोग APFC का एग्ज़ाम दे रहे हैं। भेड़ चाल में मत जाओ, आप अपने आप को परखो, आप देखो आपकी प्रिपरेशन कहाँ पर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। आप अगर जीएस में, मैथमेटिक्स में ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो तो आप जनरल स्टडीज़ का पेपर लिखो। जनरल स्टडीज़ ही बोला है ना UPSC ने APFC वाले एग्ज़ाम को। जनरल स्टडीज़ का एग्ज़ाम आप लोग लिखो अगर आप उसमें स्ट्रॉन्ग हो, AO/EO का एग्ज़ाम मत लिखो। ये स्ट्रैटेजी है एक्चुअली, बहुत स्ट्रॉन्ग स्ट्रैटेजी है ये।
कुछ लोगों की चलेगी ये स्ट्रैटेजी, वो ना ए ओ ई ओ का एग्ज़ाम नहीं लिखेंगे। जनरल एबिलिटी टेस्ट जो है वो कुछ लोगों के लिए डिफिकल्ट होगा, क्योंकि accounting principles, industrial relations, labour laws काफ़ी थोड़ा डीप डीप जाएगा UPSC उसमें, क्योंकि वो जनरल एबिलिटी टेस्ट है अकाउंट्स ऑफिसर का, एनफोर्समेंट ऑफिसर का, तो कुछ लोग उसको नहीं निकाल पाएंगे। तो कुछ लोगों की स्ट्रैटेजी है ये कि वो डायरेक्टली एक बजे सेंटर पे पहुंचेंगे एकदम फ्रेश, और दो से चार वाला एग्ज़ाम APFC का लिखेंगे और खाली जनरल स्टडीज़ का पेपर वो लिखेंगे और जनरल स्टडीज़ को अच्छे से करके जाएंगे। सोशल सिक्योरिटी की schemes, general studies, economy, current affairs, mathematics, वो ये सब अच्छे से करके जाएंगे और एकदम फ्रेश माइंड से टू टू फोर पी एम वाला सेकेंड शिफ्ट वाला एग्जाम लिखेंगे APFC का। तो आप लोग भी देखो, क्या इस समय आप लोग कुछ स्ट्रैटेजी बदल सकते हो क्या? क्या आपको दोनों एग्ज़ाम लिखने हैं? क्या आपकी प्रिपरेशन दोनों एग्ज़ाम की है इक्वल, अच्छी वाली प्रिपरेशन, इस एग्ज़ाम को क्रैक करने वाली, टॉप टॉप की रैंक लाने वाली? बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी हो सकती है आपकी ये, अगर आप कोई एक एग्ज़ाम चूज़ करो, या तो आप ए ओ ई ओ वाला एग्ज़ाम चूज़ करो और एकदम फ्रेश जाओ मॉर्निंग में और एकदम बढ़िया से करके आओ, और APFC का जाने दो, APFC की ज़्यादा पढ़ाई मत करो फिर। और अगर आप APFC टारगेट कर रहे हो तो फिर मॉर्निंग वाला भी आप छोड़ सकते हो, मॉर्निंग वाला छोड़ दो और एकदम फ्रेश एकदम माइंड के साथ एक बजे सेंटर पहुंचो और दो से चार बढ़िया सा करके आओ अपना APFC का एग्ज़ाम। आप ये कर सकते हो चूज़, बहुत केयरफुली एकदम विजडम के साथ, ठंडे दिमाग से सोचो आप कहाँ पर अच्छे हो, आपकी क्या स्ट्रेंथ है, और उस हिसाब से आप अपने एम्बिशंस, अपने करियर गोल्स के हिसाब से आप ये डिसीजन लो। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, ध्यान रखना इस बात का। ओके, अब खाली दस दिन के अराउंड रह गए हैं एंड अच्छे से पढ़ाई करो एंड आपका बहुत अच्छा होगा ये एग्ज़ाम। मैं बहुत श्योर हूँ कि आपकी लर्निंग होगी इस एग्ज़ाम से, आपको अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा and you have nothing to lose, you have everything to gain. इस पर्सपेक्टिव से, इस माइंडसेट से आप जाओ कि आपको कुछ खोने का है ही नहीं, आप सब कुछ पाओगे, आपको बहुत कुछ मिलेगा इस एग्ज़ाम को देके। आप अपना हंड्रेड परसेंट दो, अपना बेस्ट दो, एकदम बढ़िया से एग्ज़ाम करके आओ, बहुत अच्छा एग्ज़ाम होगा आपका। All the very best to you. जय हिंद, take care. And friends, मैं एक चीज़ आपको बताना भूल गया, मेरी ट्रेनिंग है मंडे uh, को स्टार्ट है मेरी ट्रेनिंग इस वीक, एंड ये ट्रेनिंग मेरी अराउंड वन मंथ की है, तो काफ़ी कुछ मुझे सीखने को मिलेगा। ज़ेड टी आई फरीदाबाद में है मेरी training, zonal training institute Faridabad, जो नॉर्थ जोन का ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है Epfo का। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा मुझे लग रहा है। I am really anticipating good learnings from this training and definitely जब मैं ट्रेनिंग से लौटूंगा तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपनी लर्निंग्स, फ़ोटोज़, वीडियोज़ जो भी होंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा एंड आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। Hi, I am Anshumaan. I am an officer in Government of India and I am also doing my PhD in public policy.
I have been a UGC JRF Junior Research Fellow. Before that, I have worked in various MNCs like Samsung in Korea and also in Microsoft. And I have also worked in PSUs like Bharat Electronics and DRDO. Not only companies, actually, you know, I have also worked in NGOs and think tanks, think tanks like Niti Aayog and NGOs like Teach for India. So, you know, I have a lot of experience and I want to share all of my experience with you, and I want to build a better career for you. So I'm here to guide you and to be your mentor. Please consider subscribing to this channel. Thank you so much. Take care. Namaste.